Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। प्रधानमंत्री NarendraModi ने कोरोना वायरस को पराजित करने के लिए देशवासियों से सामूहिक प्रयास करने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि कल रविवार 5 अप्रैल को रात 9 बजे 9 मिनट के लिए घरों की बत्तियां बंद करें और दिए और मोमबत्ती जलाकर या मोबाइल की फ्लैश लाइट के जरिए देश की सामूहिक शक्ति का परिचय दें। प्रधानमंत्री ने कल एक वीडियो संदेश में कहा कि लोग अपने घर में रहें और दिया जलाते समय समूह में इकट्ठे न हो। प्रधानमंत्री की इस अपील का समाज के विभिन्न वर्गों ने समर्थन किया है। बॉलीवुड के कलाकारों ने प्रधानमंत्री की अपील का समर्थन करते हुए एकजुट होकर ये कार्य करने की अपील की है। केन्द्र सरकार लॉकडाउन के दौरान रबी फसलों की सुचारू कटाई और गर्मी की फसलों की बुआई सुनिश्चित करने के लिए कई कदम उठा रही है। कृषि सहकारिता और किसान कल्याण विभाग ने सभी राज्यों और बीमा कंपनियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दावों के भुगतान, रबी फसलों की कटाई की स्थिति, फसलों को हुए नुकसान का सर्वेक्षण और स्मार्ट सैंपलिंग तकनीक की समीक्षा की। बैठक में सुनिश्चित किया गया कि किसानों को लॉकडाउन के दौरान किसी प्रतिकूल हालात का सामना न करना पड़े। फसल बीमा सुविधा को सुगम बनाने के लिए सभी राज्य सरकारों को पत्र भेजकर संबंधित बीमा कंपनियों के प्रतिनिधियों के लिए लॉकडाउन में काम करने के लिए पास जारी करने को कहा गया है, ताकि वे फसल कटाई के समय उपस्थित रह सकें। लॉकडाउन के दौरान सभी 21 स्थानों पर किसान कॉल सेंटर संचालित किए जा रहे हैं। यहां प्रतिदिन 15 से बीस हजार फोन कॉल आती हैं। उधर गृह मंत्रालय ने भी कृषि उपकरणों और उनके पुर्जे वाली दुकानों को छूट से संबंधित दिशा निर्देश जारी किए हैं। इन दिशा निर्देशों में राष्ट्रीय राजमार्ग पर पेट्रोल पंपों के पास ट्रकों की मरम्मत वाली दुकानों और चाय उद्योग को छूट के दायरे में रखा गया है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि इन गतिविधियों के दौरान सामाजिक दूरी बनाए रखने और साफ सफाई का ध्यान रखा जाना चाहिए। प्रदेश में कोरोना संक्रमित रोगियों की संख्या बढ़कर एक सौ चौवन हो गई है। Indore में सबसे ज्यादा 112 मरीज हैं। 36 साल के एक सरकारी कर्मचारी की आज छिंदवाड़ा में मौत के साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमण के कारण अब तक 9 लोगों की मौत हो गई है। दो दिन पहले उन्हें छिंदवाड़ा में कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव पाया गया था। इससे पहले कोविड 19 से Indore में 5, उज्जैन में 2 और खरगोन में एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी। इस बीच एक युवती और उसके पत्रकार पिता को रिपीट सैंपल नेगेटिव मिलने के बाद कल शुक्रवार रात अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। ये युवती Bhopal में कोरोना वायरस की पहली मरीज थी और उसकी वजह से पिता भी इस वायरस का शिकार बन गए थे। इसी वजह से राजधानी के अनेक पत्रकारों को क्वारंटीन में जाना पड़ा था।
श्योपुर जिले के पुलिस कंट्रोल रूम में पुलिस विभाग द्वारा 20 बेड के आइसोलेशन वार्ड और क्वारंटीन वार्ड तैयार किए गए हैं। वहीं Gwalior जिले में पांच रिलीफ कैंप भी स्थापित किए गए हैं। इन रिलीफ कैंपों में लोगों को भोजन, चिकित्सकीय सुविधा भी उपलब्ध कराई जा रही है। Jabalpur में राहत देने वाली खबर है कि यहां से आईसीएमआर लैब में भेजे गए सभी 27 सैंपल की रिपोर्ट प्राप्त हो गई है। इनमें पांच को अंडर प्रोसेस में रखा गया है, जबकि 22 की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। खंडवा में कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम और बचाव के लिए जिले के विभिन्न अस्पतालों की 108 एम्बुलेंस में तैनात स्टाफ को सुरक्षा किट वितरित की गई। अशोकनगर जिले में कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव को लेकर जिला चिकित्सालय में टेलीमेडिसिन केंद्र बनाया गया है, जिसका मोबाइल नंबर नौ तीन चार शून्य छह दो चार पाँच सात तीन है। इस पर वीडियो कॉल करने पर चिकित्सालय द्वारा स्वास्थ्य परेशानी सुनकर उसका निराकरण किया जा रहा है। कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर लोगों को जागरूक करने के लिए डिंडौरी में एक नई पहल की शुरुआत की गई है। जिला मुख्यालय स्थित एक तिराहे और चौराहे पर डिंडौरी के एक समाज सेवी और पेंटर दशरथ राठौर द्वारा स्वयं के खर्चे से लोगों को जागरूक करने के लिए मुख्यालय की सड़कों पर अपनी चित्रकला के माध्यम से लोगों को कोरोना वायरस महामारी से बचाव के संदेश दिए जा रहे हैं। साथ ही मास्क का उपयोग करने और लोगों से अपने घरों पर ही रहने की अपील भी की जा रही है। इस काम को पेंटर ने ड्यूटी में तैनात पुलिसकर्मियों की मदद से किया है। भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा सहित अन्य केंद्रीय सिविल सेवाओं के संगठनों ने कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में सरकार को समर्थन और मदद देने के लिए करुणा नामक अनोखी पहल की है। Karuna civil services association reach to support in natural disaster का संक्षिप्त रूप है और इसमें सिविल सेवा के अधिकारियों, उद्योगपतियों, एनजीओ पेशेवरों और आईटी पेशेवरों सहित अन्य लोग अपना समय और अन्य योगदान देने के लिए साथ आए हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी जिले में भाजपा द्वारा चलाई जा रही कम्युनिटी किचन के माध्यम से अभी तक बाईस हजार परिवारों को भोजन के पैकेट और सूखा राशन उपलब्ध कराया गया है। नीमच में थाना कैंट पुलिस ने आज लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर पांच व्यक्तियों को गिरफ्तार कर उनके वाहन को जब्त कर लिया है। शिवपुरी जिले में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी ने बताया है कि विदेश से लौटकर आए पिचासी लोगों पर नजर रखी जा रही है। इसमें से उनहत्तर लोगों ने होम क्वारंटीन पूरा कर लिया है। मंडला जिले में मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है। आज सुबह यहां जोरदार बारिश हुई। बारिश से गेहूं की फसलों को नुकसान हो रहा है। इस बुलेटिन में इतना ही। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए Akashwani.